Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी के लिए बहुत बड़े अपडेट मैं लेकर आ चुकी हूँ जो कि इस मंथ के लेटेस्ट फाइव टू सिक्स अलग अलग डिपार्टमेंट के रिलीज़ हो चुके हैं। आपको मैं वन बाय वन यहाँ पे बताने वाली हूँ डिपार्टमेंट कौन सा है, पोस्ट कौन कौन सी आउट हुई है, पोस्ट वाइज क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग आपकी किस तरीके से होने वाली है, आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे अप्लाई करना होगा। हर नोटिफिकेशन का मैं आपको सारा डिटेल्स में यहाँ समझाने वाली हूँ ताकि किसी तरीके की आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलती हूँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखा कीजिए। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है मैं आपके लिए हमेशा सबसे पहले लेकर आती हूँ। तो आप भी अगर चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो अगली वीडियो चैनल पर आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी देखिए इस अपडेट के अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Clori dot com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर आप उन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको बेनिफिट ही मिलेगा अगर हमारी साइट को सीधा आप गूगल पे टाइप करें, जैसे मैंने टाइप किया हुआ है, आपको पहले नंबर पर साइट मिल जाती है। चलिए ज़्यादा टाइम ही लेंगे, सीधा बात करेंगे लेटेस्ट इस मंथ के आए हुए नए नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि बिल्कुल नए नोटिफिकेशन है फाइव टू सिक्स अलग अलग डिपार्टमेंट के। एक एक करके सारे नोटिफिकेशन का आपको डिटेल में समझाऊंगी, कौन कौन से डिपार्टमेंट का है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, अप्लाई प्रोसीजर क्या है। ठीक है, तो वीडियो का हर पार्ट इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और एक आपके लिए और गुड न्यूज़ है, बताना चाहती हूँ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मतलब एस बी आई की नई वैकेंसीज आ गई हैं। इसी के साथ साथ एक प्राइवेट डिपार्टमेंट जो कि है आपका अमेजोन की तरफ से। ये दोनों वीडियोस आपको इसके बाद मिलेंगी हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल जिसका नाम है मीत शर्मा। आप यूट्यूब में लिखिए मीत शर्मा चैनल, आपको पहले नंबर पे चैनल मिल जाएगा। कुछ डेज ही पहले मैंने बनाया, फोर्टी थाउजेंड के अराउंड हमारे सब्सक्राइबर्स होने को, ताकि आप इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से मिस ना हो। फिलहाल हम बात करें लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में, जिसमें पाँच से छः अलग अलग डिपार्टमेंट के नोटिफिकेशन डिस्कस करेंगे, जिसमें आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है क्योंकि हर क्वालिफिकेशन वाइज इस बार वैकेंसीज आउट हुई हैं। किसी पोस्ट के लिए आपका एग्जाम हो सकता है, किसी के लिए नहीं भी है। मैं आपको सारा डिटेल में समझाते चलूंगी, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, प्यारा सा लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और आप किस लोकेशन से इस वीडियो को देख रहे हैं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना अपनी क्वालिफिकेशन के साथ, ताकि आपके लोकल भी कोई वैकेंसीज आती है हम उसको ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर पाए। अब ये नोटिफिकेशन जो मैं आपको बताऊंगी फाइव टू सिक्स, इसमें आप कौन कौन से नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना है ताकि हमें पता चल पाए। तो बात करें यहाँ लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में, जिसमें सबसे पहला यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है वो है आपका पोस्ट ऑफिस का लेटेस्ट नोटिफिकेशन। पोस्ट ऑफिस की तरफ से ये जो वैकेंसीज है ये ऑल इंडिया के लिए है, मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स एलिजिबल है, अप्लाई सिर्फ ऑनलाइन करना है, कोई भी अदर प्रोसीजर या अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। जॉब लोकेशन भी आपको आपके नियर बाय मिलने वाली है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे नोटिफिकेशन देख पा रहे हैं, ये है आपका ministry of communication department of post की तरफ से वैकेंसीज काफ़ी टाइप की आउट हुई हैं। अप्लाई मोड इसके लिए सिर्फ ऑनलाइन है, कोई अदर मोड नहीं है अप्लाई करने का। आप यहाँ देख सकते हैं मेल एंड फीमेल दोनों ही यहाँ एलिजिबल है, दोनों अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे अनरिजर्व है, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ बात आती है एप्लीकेशन फ़ी की। देखिए अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से है, मतलब अगर आप जनरल, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस है, आपको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ पे करना है। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से है तो आपको नील है, आपकी फ़ी यहाँ पे कोई पे नहीं करनी है। इवन फीमेल कैंडिडेट अगर आप रिजर्व्ड है या अनरिजर्व्ड है, आपको किसी कंडीशन में फ़ी नहीं देनी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्लियरली लिखा हुआ है कोई फ़ी नहीं है रिजर्व कैटेगरी के लिए। तो यहाँ पे सिर्फ जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए है हंड्रेड, वो भी मेल कैंडिडेट की सिर्फ है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें वैकेंसीज कौन कौन सी है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए जो पोस्ट है वो है आपकी एमटीएस, मतलब मल्टीटास्किंग स्टाफ की, ठीक है। इसके लिए सैलरी देखिए आपकी twenty eight thousand forty nine है। नेक्स्ट पोस्टमैन के लिए बात करें यहाँ पे twenty one thousand seven hundred. Mail guard की नेक्स्ट पोजीशन है, इसके लिए भी आपकी twenty one thousand seven hundred salary है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी है, वो भी ध्यान से समझिएगा क्योंकि हर कोई अप्लाई आप में से अप्लाई कर सकता है। सबसे पहले यहाँ पे जो पोस्ट है वो है आपकी मल्टीटास्किंग स्टाफ की। इस पोजीशन के लिए टेंथ पास, ट्वेल्थ पास, अगर ग्रेजुएट चाहते हैं वो भी कर सकते हैं अप्लाई, ठीक है। नेक्स्ट बात करें पोस्टमैन की, इसके लिए ट्वेल्थ, ग्रेजुएट दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से मेल गार्ड के लिए भी सेम क्वालिफिकेशन है जो कि पोस्टमैन की है, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इवन आप मोर देन वन पोस्ट भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, जॉब लोकेशन नियर बाय है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें इसमें आपकी सिलेक्शन कैसे होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपके जो क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंग आपकी मेरिट लगेगी सीधा, जो कि इनकी ऑफिशियल साइट पे अलग अलग जोन वाइज ही लिस्ट आने वाली है, उसके अकॉर्डिंग आपकी यहाँ सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको वेरिफिकेशन के लिए चाहिए वो आप देख लेना, जिसमें आपके क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट है। अगर आप टेंथ लेवल या ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी के लिए अप्लाई करें या ग्रेजुएट लेवल की, आप चाहे ट्वेल्थ पास, चाहे टेंथ पास, चाहे ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट के लिए अप्लाई करें हैं, तीनों कंडीशन में आपको एक चीज़ चाहिए चाहिए वो है आपका टेंथ का सर्टिफिकेट, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए वो आपको चाहिए होगा, ठीक है। बाकी क्वालिफिकेशन वाइज आपको डॉक्यूमेंट चाहिए। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से है वो डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए, आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से है वो आपके पास डॉक्यूमेंट होना चाहिए, बस ये रिक्वायरमेंट है और आईडी प्रूफ, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे इसके लिए एज लिमिट कम से कम अठारह, मैक्सिमम सैंतीस से आप अप्लाई करें। प्लस रिलैक्सेशन यहाँ पे देखिए ओबीसी कैटेगरी के लिए यहाँ पे तीन साल का, एससी एसटी के लिए पाँच साल का, नेक्स्ट ईडब्ल्यूएस के लिए कोई भी रिलैक्सेशन यहाँ पे नहीं है। पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व्ड मतलब यहाँ पे जनरल कैंडिडेट की बात करें उनको दस साल का रिलैक्सेशन है। पीडब्ल्यूडी ओबीसी के लिए 13 साल का, उसके बाद S C S T P W D के लिए 15 इयर्स तक का आपको रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें, इधर आपको रिक्वायर्ड लिंक मिल जाते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन जो है वो आपको सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही सबमिट करनी है, वो सीधा यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है। किसी अदर मोड से अप्लाई करेंगे कोई आपको यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हो जाएंगी, उसको एंटरटेन नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था हम 5 से 6 नोटिफिकेशन कवर कर रहे हैं, ये पहला है। अब हम सेकेंड नोटिफिकेशन पे चलते हैं। सेकंड बिल्कुल नया नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है डीआरडीओ की तरफ से। डीआरडीओ की तरफ से बेसिकली दो अलग-अलग नोटिफिकेशन आए हैं, दोनों का इसी नोटिफिकेशन में आपको समझा दूंगी, हर क्वालिफिकेशन वाइज वैकेंसीज है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले ये जो नोटिफिकेशन है डीआरडीओ मतलब defence research and development organisation की तरफ से ये नोटिफिकेशन है। एक नोटिफिकेशन के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, एक नोटिफिकेशन के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। दोनों का समझा दूंगी किसके लिए ऑनलाइन है किसके लिए ऑफलाइन है, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो का हर पार्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अप्लाई मोड एक के लिए मैंने आपको बताया ऑनलाइन है, एक के लिए ऑफलाइन है। विद इन 21 डेज आपको इन वैकेंसीज में अप्लाई करना है। फीमेल एंड मेल दोनों यहाँ पर एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो डीआरडीओ की दोनों नोटिफिकेशन में कॉमन बात पता क्या है कि इसमें कोई एग्जाम नहीं है और फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दोनों में आप किसी भी नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई करो विदाउट एग्जाम आपकी हायरिंग है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख भी पा रहे हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ पे बात करिए, आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे आप जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी या फिर अदर रिजर्व कैटेगरी से हैं, आप किसी भी कैटेगरी से यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं इन पोस्ट में, यहाँ पे कोई फ़ी नहीं देनी है क्योंकि यहाँ पे एग्जाम भी कोई नहीं है। कोई आपको अगर बोलता है फ़ी पे कर दीजिए, आपको पे नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको समझाऊं, पहले इसमें वैकेंसीज देखिए, मैंने आपको बताया दो अलग अलग नोटिफिकेशन आए हैं। सबसे पहला यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में बात करते हैं, फिर सेकंड के बारे में। पहला जो नोटिफिकेशन है उसमें आपके जेआरएफ मतलब जूनियर रिसर्च फेलो की वैकेंसीज है, इसी के साथ साथ आरए मतलब रिसर्च एसोसिएट की वैकेंसीज है। इन पोजीशन के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है और फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए क्या कि इन्होंने नोटिफिकेशन के साथ फॉर्म अटैच कर दिया है, आपको उसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकालना है, अच्छे तरीके से फिल करना है, ठीक है। उसके बाद इनके एड्रेस पे आप सेंड कर सकते हैं और यहाँ पे एड्रेस उन्होंने नोटिफिकेशन में मेंशन किया है। उसके बाद आपको वेन्यू पे पहुंचना है, इनकी जो वॉक इन इंटरव्यू है उसी के लिए, ठीक है। ध्यान से समझिए, इसके क्वालिफिकेशन जो बात करें इस नोटिफिकेशन के लिए आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन की है, रेलिवेंट डिसिप्लिन में आप अप्लाई कीजिए। नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन यहाँ पे आया है वो आपका आया है अप्रेंटिसशिप के लिए, ठीक है। ये जो अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन है इसके लिए भी कोई भी आप में से अप्लाई कर सकता है, चाहे फीमेल है चाहे मेल है, दोनों ही, ठीक है। टेंथ प्लस IT वालों के अलग अलग डिसिप्लिन में इसमें वैकेंसीज आई हुई है, वो अलग अलग डिसिप्लिन आप चेक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है, मैं दोनों ही लिंक आपको प्रोवाइड करूंगी, ठीक है। जहाँ पे डीआरडीओ का आपको रिक्वायर्ड लिंक मिलता है ना, लिंक वन लिंक टू, वहीं पर आपको मिल जाएगा, ठीक है।
और इसके लिए 10th और आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट है, वो आप चेक करके। लेकिन इसके लिए जो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है ना, उससे पहले आपको जो इनका नेक्स्ट पोर्टल है वहाँ पे रजिस्टर भी करना होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब ये है सेकंड नोटिफिकेशन। अब हम चलते हैं अगले नोटिफिकेशन पर। अगला देखिए जो नोटिफिकेशन है ये आपका बिल्कुल नया आया हुआ है एक्सिस बैंक की तरफ से, ठीक है। ये एक्सिस बैंक का जो नोटिफिकेशन है इस बार भर भर कर वैकेंसीज यहाँ पे आ रही है, इसलिए हमेशा बोलती हूँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखा कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। एक्सिस बैंक की जो वैकेंसीज आई हैं अप्लाई मोड ऑनलाइन है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है, ठीक है। अप्लाई शुरू हो चुका है, किसी यहाँ पे आपको जल्दी से जल्दी इन वैकेंसीज में अप्लाई करना है। और एक्सिस बैंक की जो वैकेंसीज आई हैं आपको ना यहाँ पे दो पोस्ट के लिए कम से कम अप्लाई जरूर करना है। क्यों करना है आपको मैं आगे बताऊंगी, बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है, क्योंकि फ्रेशर्स पे यहाँ पे वैकेंसीज आई हैं। इन वैकेंसीज में कोई फ़ी नहीं है, चाहे आप अनरिजर्व्ड है चाहे रिजर्व्ड है, किसी को कोई फ़ी पे नहीं करनी है। सो इन वैकेंसीज के लिए आपको कोई किसी तरीके की फ़ी या इन्वेस्टमेंट नहीं है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे वैकेंसीज देख लेते हैं, सबसे पहले कौन कौन सी है। बहुत सारी वैकेंसी इस बार आउट हुई हैं। सबसे पहले यहाँ पे है सेल्स मैनेजर की, lobby services manager, credit analyst, Axis phone assistant TL की है, रिस्क एनालिस्ट की है, आरएम की वैकेंसीज यहाँ पे आउट हुई है। आरएम की जो वैकेंसीज है ना, फ्रेशर्स पे बहुत ज़्यादा इस बार फोकस किया गया। फ्रेशर्स यहाँ पे इस पोस्ट के लिए जरूर अप्लाई करना, क्योंकि इसमें आपको ग्रोथ बहुत जल्दी मिलने वाली है, ठीक है। इंसेंटिव भी मिलेगा इस पोस्ट के लिए। तो बाकी यहाँ पे देखिए सेल्स हेड की है, टेलर की वैकेंसीज है। वैसे तो इस पोस्ट के लिए फीमेल मेल दोनों के लिए है, बट बैंक की नॉर्मली प्रेफरेंस रहती है फीमेल, ठीक है। तो ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, टेलर के लिए अप्लाई जरूर कर लेना। रिलेशनशिप मैनेजर की जो वैकेंसीज है ये अलग अलग है, जिसमें सेल्स की अलग है, फाइनेंस की अलग है, फॉरेक्स की अलग है, वो डिपेंड करता है आपका, ठीक है। नेक्स्ट बात करें बिजनेस एनालिस्ट की पोजीशन है, ये भी फ्रेशर्स के लिए है, जरूर अप्लाई कर लेना। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें एएससी सेल्स की है, सेल्स आरएम की वैकेंसीज है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें आपके सेंटर हेड की वैकेंसीज भी है। सिलेक्शन के बारे में यहाँ पे बात करें, एक्सिस बैंक की जो अपडेट आया है इसमें कोई एग्जाम नहीं है। इन वैकेंसीज में पहले भी एग्जाम नहीं होता है, इस बार भी नहीं है। तो फिर बात आती है सिलेक्शन कैसे होने वाली है। जैसे ही देखिए आप अप्लाई करेंगे, ठीक है, मैंने आपको बताया था दो पोस्ट के लिए मिनिमम जरूर अप्लाई करना, आप तीन के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन एक के लिए मत रहने देना। मतलब आप ये सोचो कि एक के लिए कर दिया तो सही है, मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ इसमें ना आपके चांसेस बढ़ जाते हैं रिज्यूमे शॉर्टलिस्टेड के। उसके बाद आपको सीधा आपके घर के पास ही बैंक में बुलाया जाने वाला है इंटरव्यू के लिए, उसी के बेसिस पे आपकी सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें एज लिमिट मिनिमम 18, मैक्सिमम वैसे डिस्क्राइब नहीं किया है, मैक्सिमम ये इनकी कोई रिक्वायरमेंट और इनकी पोस्ट के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। मैक्सिमम 48 भी हो सकती है, 52 तक भी हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें सैलरी डिस्क्राइब तो नहीं है, बट आपको बेस्ट इन मार्केट सैलरी यहाँ प्रोवाइड की जा रही है। लास्ट में देखिए आपको ये लिंक मिल जाते हैं, ये पहला अप्लाई का, सेकंड नोटिफिकेशन का, इधर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो है आपका थर्ड फोर्थ नोटिफिकेशन, ठीक है। अब हम नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे चलते हैं। नेक्स्ट जो नोटिफिकेशन है बिल्कुल नया नोटिफिकेशन है आपका एयरपोर्ट की तरफ से। काफ़ी दिन से मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि मैम एयरपोर्ट की वैकेंसीज हमें बता दीजिए कब आएंगी, जहाँ पे फीमेल एंड मेल दोनों अप्लाई कर पाएँ। तो ये जो नोटिफिकेशन आया एयरपोर्ट की तरफ से, ये मेल एंड फीमेल दोनों की वैकेंसीज के लिए आया है, दोनों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, अप्लाई की लास्ट डेट आप देख पा रहे हैं, लास्ट डेट से पहले पहले आपको इन वैकेंसीज में अप्लाई कर लेना होगा, ठीक है। ये नोटिफिकेशन आपका सीधा एयरपोर्ट की तरफ से है, जो मैंने आपको पहले भी यहाँ पे क्लियर किया है, और ये आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। बेस्ट चीज़ तो यही है आपकी, ठीक है। परमानेंट जॉब में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी मिलते हैं सैलरी के साथ साथ, जो आपको वो बताएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें आपका इसमें सिलेक्शन कैसे होने हैं वो आगे बात करेंगे, पहले हम वैकेंसीज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो पोस्ट है देखिए सी एस ए मतलब कस्टमर सर्विसेज एजेंट के लिए आउट हुई है, ठीक है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपके लोडर और हाउसकीपिंग के लिए। इसमें ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊं 10th pass, 12th pass, graduate apply कर सकते हैं। ये परमानेंट आपकी जॉब है, इसलिए यहाँ पे फ़ी भी आपकी है। अगर पहली पोजीशन के लिए बात करें 380 प्लस जीएसटी है, सेकंड के लिए 340 प्लस जीएसटी आपको पे करना होगा। नेक्स्ट आप पोस्ट डिटेल्स के चेक करें। सबसे पहले यहाँ पे जो पोस्ट है देखिए कस्टमर सर्विसेज एजेंट की, ठीक है, उसके बाद आपकी लोडर और हाउसकीपिंग की। फर्स्ट पोजीशन के लिए 2653 वैकेंसी आउट हुई है, सेकंड पोजीशन के लिए 855 है, 3800 प्लस वैकेंसीज है। मैंने आपको बताया था आप यहाँ हर कोई अप्लाई कर सकता है, 10th 12th graduate, यहाँ क्वालिफिकेशन भी सीधा मेंशन की हुई है। नॉर्मली कस्टमर सर्विसेज में आज की डेट में ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड होती है, बट यहाँ ट्वेल्थ पास मांगा गया है, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इसमें रिजर्वेशन का कुछ भी डिस्क्राइब नहीं है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। सिलेक्शन की यहाँ पे बात करें, आपका यहाँ पे रिटन एग्जाम हो रहा है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन एंड ज्वाइनिंग है आपकी। इसमें उसके बाद इंटरव्यू भी हो सकते हैं अगर रिक्वायर्ड होगी, उसके बेसिस पे सिलेक्शन है। नेक्स्ट यहाँ पे सिलेबस सारा मेंशन किया हुआ है, पार्ट वन पार्ट बी में क्या क्या इंक्लूडेड यहाँ पे रहेगा वो आप रीड कर लेना, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो यहाँ पे लिखा है, एज लिमिट आपकी, रिलैक्सेशन मिल रहा है तीन साल का, पाँच साल का, वो सारा चेक कर लेना। इधर आपको अप्लाई लिंक मैंने दिए हुए हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे। जैसे मैंने आपको बताया था हम इस वीडियो में टोटल छह नोटिफिकेशन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे चलते हैं, ये भी आपका पोस्ट ऑफिस का ही है, ठीक है। इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आपको पता है अलग अलग पोजीशन के लिए हमेशा वैकेंसीज आती हैं। ये अलग पोजीशन के लिए है जहाँ पे फीमेल मेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है, कोई एग्जाम नहीं है और फ्रेशर्स एलिजिबल है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात करें नोटिफिकेशन इंडिया पोस्ट की तरफ से, अप्लाई मोड ऑनलाइन है ओनली, ठीक है, कोई अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। जॉब लोकेशन आपकी अक्रॉस इंडिया है। इसके लिए आपको एप्लीकेशन फ़ी यहाँ बात करें जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट के लिए आपकी हंड्रेड है, फीमेल के लिए कोई फ़ी नहीं है, ठीक है। E W S S C S T के लिए आपको कोई फ़ी पे नहीं करनी है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे जो है ना आपको किसी भी कैटेगरी से आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर मैं खास तौर पर रिजर्व की बात करूँ, उनको फ़ी पे नहीं करनी है, चाहे आप S C, S T, A, P W D category से, चाहे कोई अदर रिजर्व कैटेगरी से है, आपको कोई फ़ी नहीं देनी है। फीमेल के लिए कोई फ़ी नहीं है। अनरिजर्व के सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है, ऑनलाइन पे करना है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें इसमें वैकेंसीज डिटेल्स के बारे में। इसमें जो पोजीशन है देखिए तीन तरीके की, पहले आपके डाक सेवक की, उसके बाद देखिए बीपीएम मतलब ब्रांच पोस्ट मास्टर की, next ABPM assistant branch post master की वैकेंसीज के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, आपकी टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट हर कोई अप्लाई कर सकता है। बेसिकली ये टेंथ लेवल वैकेंसीज है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो सिलेक्शन होने वाली है, यहाँ पे सीधा लिखा है कि आपकी जो ये सिलेक्शन है मेरिट लिस्ट आपकी आएगी, मतलब मेरिट बेस्ड आपकी सिलेक्शन होने वाले है, जो आपके टेंथ क्लास के क्वालिफिकेशन के मार्क्स के अकॉर्डिंगली वो आपकी जोन वाइज यहाँ पे आने वाली है लिस्ट, ठीक है, जहाँ पे आपको सेवन टू एट डेज का टाइम नॉर्मली मिलता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पहुँचना होता है, ठीक है, उसके बेसिस पे सिलेक्शन है आपकी, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें इसमें आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं ग्रेड पॉइंट वगैरह क्या क्या, यहाँ पे एलिजिबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। सैलरी यहाँ पे आपकी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से अबव है। एज लिमिट देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल, कम से कम एटीन आपकी एज आप अप्लाई करें, मैक्सिमम फोर्टी है आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको रिलैक्सेशन भी बहुत बढ़िया मिल रहा है, जिसमें देखिए एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का, ई डब्ल्यू एस के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल का, अनरिजर्व के लिए अगर आप जनरल कैंडिडेट है, ठीक है, पी डब्ल्यू डी ओबीसी के लिए तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी एससी एसटी के लिए पंद्रह साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होता है। लास्ट में जाके आपको लिंक मिल जाएंगे, जो इसका शॉर्ट अपडेट आया है वो आप रीड करके शॉर्ट अपडेट को आप उसके लिए अप्लाई देखिए कर सकते हैं, ठीक है। जो शॉर्ट अपडेट आया उसको रीड करना है आप, उसके बाद इस यहाँ पे अपनी, अ, अ, क्वालिफिकेशन वाइज और अपनी एलिजिबिलिटी वाइज, अपनी लोकेशन वाइज अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे। नेक्स्ट जो आपका नोटिफिकेशन है बिल्कुल लेटेस्ट, बिल्कुल नया नोटिफिकेशन रिलीज किया है आपका रेलवे की तरफ से, ठीक है। ये जो वैकेंसीज आई हैं इसमें फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, कोई एग्जाम नहीं है। क्लियरली यहाँ इन्होंने डिस्क्राइब किया है, विदाउट एग्जाम आपके यहाँ पे हायरिंग हो रही है, जो ये रेलवे की तरफ से नोटिफिकेशन बिल्कुल लेटेस्ट आया हुआ है, ठीक है। फीमेल एंड मेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। अप्लाई मोड इसके लिए सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन ही है, जो मैंने आपको पहले भी यहाँ क्लियर किया है, ठीक है। आपको सिर्फ ऑनलाइन ही यहाँ पे अप्लाई करना होगा, यहाँ पे लिखा भी हुआ है विद इन ट्वेंटी डेज आपको अप्लाई करना है, मेल फीमेल दोनों को। अगर हम यहाँ पे फी की बात करें, आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस है, ठीक है, आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना है अगर आप मेल कैंडिडेट है। एस सी एस टी या other candidate, even female candidate, कोई फी नहीं है, फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे वैकेंसी के बारे में बात करें, काफ़ी टाइप की है। सबसे पहले यहाँ पे फिटर के लिए है, टेक्स्ट है इलेक्ट्रिशियन, वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, ठीक है, welder, plumber, painter, carpenter, gas cutter, ठीक है, सी ओ पी ए के लिए वैकेंसीज है, मशीनिस्ट, टर्नर, डेंटल लेबोरेटरी के लिए है, hospital management, gas cutter, cable generator, digital photographer, ठीक है, ये वैकेंसीज आउट हुई हैं। इस वैकेंसीज में आपके tenth plus I T relevant discipline में आप अप्लाई करें। सिलेक्शन आपकी इसमें मेरिट बेस्ड हो रही है, जो मैंने आपको बताया एग्जाम कोई नहीं है। इसमें भी आपकी मेरिट लिस्ट इनकी ऑफिशियल साइट पे ही सीधा आएगी टेंथ बेसिस पे, ठीक है, टेंथ और आई टी आई के बेसिस पे, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं अप्रेंटिसशिप के लिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए वो आप रीड कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है, वो सारा कुछ आप रीड कर सकते हैं। इधर लिंक मिल जाते हैं आपको अप्लाई करने का। इधर आप लेटेस्ट वैकेंसी जो इसके अलावा आई है आप उसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आप अब ध्यान से समझिएगा, हमने इस वीडियो में नोटिफिकेशन जो डिस्कस किया है फाइव टू सिक्स नोटिफिकेशन डिस्कस किए हैं, जिसके लिए आप जो हमारी ऑफिशियल साइट है W W W dot Clory dot com पे सीधा जाके अप्लाई कर सकते हैं। आपको वहाँ पे वन बाय वन लिंक मिल जाएंगे। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान से समझना है, जो पोस्ट ऑफिस का मैंने आपको नोटिफिकेशन बताया है वो अभी शॉर्ट अपडेट ही है, ठीक है, अपकमिंग अब वैकेंसीज है बेसिकली। वो जैसे ही उसका कंप्लीट नोटिफिकेशन आएगा मैं उसका मैं आपके लिए वीडियो उसी टाइम ले आऊँगी। इसलिए हमेशा बोलती हूँ सब्सक्राइब जरूर रखा कीजिए ताकि आपके हाथ से कोई भी मौका निकल ना जाए। एक और बहुत डिपार्टमेंट का बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है, उसका नोटिफिकेशन आया है चैनल पे, आपको इसके बाद वो वीडियो मिलने वाली है हमारे इसी चैनल पे technical government job all over India पे, तो सब्सक्राइब कर लेना। एक मैंने आपको गुड न्यूज़ बताई थी, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मतलब एसबीआई और अमेजोन की तरफ से लेटेस्ट नोटिफिकेशन आए, दोनों वीडियोस आ रही है। इसके बाद हमारे सेकेंड यूट्यूब चैनल जिसका नाम है मीत शर्मा, यूट्यूब में लिखना है मीत शर्मा, आपको पहले नंबर पे चैनल मिल जाएगा, जाके सब्सक्राइब करना ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से मिस ना हो। बाकी आपको देखिए कोई भी क्वेरी होती है, ठीक है, आप हमें कमेंट जरूर कीजिए, हमारी टीम बैठी है, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं हमें, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे तो मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है वहाँ पे साथ ही साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि आपको पता है वीडियो आने में थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है। और फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम दोनों फॉलो रखना, लिंक उसके डिस्क्रिप्शन में आपको दिए हुए हैं। कोई भी आपको हेल्प चाहिए किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कमेंट जरूर कीजिएगा, हमारी टीम बैठी है, डेफिनेटली आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। बस थोड़ा सा पेशेंस रखना, थोड़ा सा वेट कर लेना, क्योंकि कमेंट ज़्यादा होते हैं तो थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो वेट कर लेना, आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। कोई भी क्वेश्चन है हेल्प आपको कमेंट जरूर करना है। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.